गुड मॉर्निंग चिल्रेन तोटे विल लॉन्द लाइन स्मॉल वाक्या छोटे वाक्या फोर शुर्तिलिक रीड भी करना है फिर मैं वह वाक्य बोलेंगे तो आपको लिखके भी दिखाना है जानक जनक सडक सडक पर पर मतमत तहल तहल पूर्ण विराम चिन जनक सडक पर मत तहल यह हमें लिखना भी है जनक जनक सडक सडक पर मत मत तहल तहल पूर्ण विराम चिन तेहल और पूर्नुविराम चिन अभी देखिए बहन बहन महल महल चल करकर नमन नमन करकर पूर्नुविराम चिन बहन महल चल कर नमन कर बहन से बोल रहा है कि महल चल नमन कर बहन महल चल करकर नमन ना मान नमन कर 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 और पूर्णवराम चिन अगला वाकिव दिखते हैं बहन बहन गरम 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 मतर मतर चक चक बहन गरम गरम मतर चक और पूर्णवराम चिन बहन से बोल रहा है गरम गरम मतर चकने के लिए बहन बहन गरम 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 मतर मतर चक चक पूर्णवराम बहन बहन पढ़िए रोमम नहाई रमन इधर इधर उधर उधर मतर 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 मत ब Polizeच पूर्णवराम चिन रमन इधर उधर मत ब्문 pir प्डक रमनसे बोल रहा है कि इधर उदर मत बटक, रमन, रमन, रमन होता है, इधर, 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 उदर, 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 मत, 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 बटक, बटक, पूर्ण विराम, चिन, तो ये होगी एक और, ये चार वाक्या आपको अच्छे से प्रेक्टिस होनी चाहिए, शुर्ट ले के लिए, अभी एक और है, दरम, दरम, कलश, कलश, पकड़, पकड़, करख, कर, उदर, उदर, रख, रख, पूर्ण विराम, चिन, दरम, कलश, पकड़, कर, उदर, रख, ये पढ़ना है होता है, ऐसे पढ़ते हैं, दरम, कलश, पकड़, कर, उदर, रख, दरम, कलश, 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 पकड़, पकड़, कर, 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 उदर, उदर, रख, रख, पूर्ण विराम, चिन, ये वाक्य है, जिनको आपको अच्छे से पढ़ना है, इस सारे वाक्या, पढ़ना भी आना चाहिए, और जब विश्रुत लेक देंगे, तो ध्यान से सुनके, उस वाक्य को लिखके दिखाना होगा, ये वाली पेज तो आपने कर चुके हैं, अभी करेंगे, चार अक्षर ये क्या है, सरकस, सरकस, कैसे लिखते हैं, सरकस, ये क्या है, बच्चा एक्सरसाइस कर रहा है, उसको क्या बोलते हैं, कसरत, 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 लिखते हैं, कसरत, यह शर्बत है शर्बत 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 जब हम शाब्द लिख रहे हैं सारे अक्षर को पास पास में लिखना है और एक लाइन में के अंदर अंदर ही हमें डालना है उसे यह क्या है कटल की सबजी खाए होंगे न कटल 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 आपको यह पूरा पेज लिखके प्रैक्टिस करने हैं चार अक्षर वाले शर्बत यह करने की कोशिश करेंगे हम काउपी में यह वाले शब्द किये हैं यह पनगट पनग त नहीं था तो हमने त लिखा और उसको चारक्षर वाले शब्द बना दिया पंगट, यह पचपन है, पच यहाँ पर नहीं था तो प लिखके पचपन बना दिया, यह चितर देख के आप मैं देखना है, शरबद है, तो शरब प्रिंट था, हमें त लिखके उसको पूरा शब्द बनाना है शरबद, यह जगर अजगर लिखा वैसे ही अगले पेज में चार अप्षर वाले अप्षब है यह देको शलगम शलगम कैसे लिखते हैं शलगम शलगम लिखें शलगम शलगम बरतन इन सब को क्या बुलते हैं बरतन तो कैसे लिखते हैं बरतन जैसे बहुत रही है है वाई से आपको वह अक everyday मालूम होना चाहिए लिखने के लिए बस यह तरकसं कर दोखेए है number 55 there is 55 पच पर न लिखना है प फिर च फिर प फिर न बन गया पच पन अभी हमें इसको देखना है अजगर इसमें अक्षर ज नहीं लिखा था तो हमें अजगर बोलने में मुश्किल हो रही थी तो हमने ज लिखके अजगर अजगर कर दिया देखो चितरतेव को देखकर यहां पर गह लिखे बिना दो लग दिया था तो हमने गह लिखे इसको बरगत चार वाले आक्षर बना यह परवल परवल यह क्या है उपवन उपवन ऊपवन हमारे नेक्स्ट चार अक्षर वाले अशद दमकल दमकल फारण द जैसे बोलने वैसे लिखना है यह क्या है टम टम के लिए टम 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 तो लिखते हैं टम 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 यह मल-मल मल-मल तो असान है मल-मल यह क्या है पैचानते हैं न तरमस तरमस होती है तो थ लिखेंगे र लिखेंगे फिर म और स तरमस बन गई तरमस अभी वैसे चित्र को देखकर शब्द पूरे कीजिए अचकन है इसको बहिते हैं तो अच क नहीं लिखाता और न लिखाता तो क लिखके अचकन बना दिया है यह बचपन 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 यह है कसरत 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 यह जो जगह है गर्दन बोलते हैं तो इसलिए गर्दन गर्दन आज का क्लास यही कतम हो गया है और आप लोग कविताएं और जो कहानी है अच्छे से पढ़िए प्लककाड से गिंतियां फिर आपके रंगों के नाम अच्छे से पढ़िए और से अहा तक भी सीखना है कर से ग्या तक भी सीखना है अच्छे से प्राक्टिस करो तभी आप असेस्मेंट अच्छे से कर सकोगे ठीक है all the best children